आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे विप्रो स्टॉक के बारे में। जिस प्रकार से 382 के प्राइस से स्टॉक ने रिसेंट में ट्रेंड दिखाया और हमने आपसे कहा था कि 390 92 एक लास्ट रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेकआउट करता है तो पहला लेवल 402, इसके बाद 418 और 442, ये तीन लेवल दिखेंगे और एसएल जो है 392 के नीचे के क्लोजिंग को एसएल लेंगे। ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव है और पोजिशनली अगर 1.5 ईयर प्लस तक के लिए होल्ड करते हैं तो 700 प्लस तक का लेवल भी दिख सकता है। यूएस के अंदर देखेंगे तो नैस्डैक बहुत आउट परफॉर्म करते दिख रहा है। एपिसोड को आगे बढ़ाऊं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम जो कि मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से है एमएसपी, इसको ज्वाइन कर लिया है जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे, जिससे कि आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा। यहां देखेंगे तो इस समय आप पाएंगे इस स्टॉक में कि ट्रेंड काफ़ी आउटस्टैंडिंग रहा है। यहां देखेंगे तो ट्रेंड काफ़ी आउटस्टैंडिंग रहा है। राशिद प्रेम जी जो कि अंजिम प्रेम जी के पुत्र हैं, सुपुत्र हैं, पुत्र क्यों सुपुत्र हैं, इन्होंने अपने सैलरी में भी 50% कट करा है। कुछ रिसेंट के न्यूज़ थे उसको भी डिस्कस करा। नैस्डैक के अंदर जो विप्रो एडीआर है यूएस के अंदर, उसने आउट परफॉर्म करे। ये जो आफ्टर मार्केट है इसको ज़्यादा ज़्यादा सीरियसली नहीं लेंगे। और यहाँ देखेंगे तो बहुत कुछ बड़े न्यूज़ नहीं है, लेकिन जिस प्रकार से IT stock जो है यूएस के अंदर आउट परफॉर्म कर रहा है, एक्सपेक्टेशन है कि हमारा IT भी आउट परफॉर्म करते हुए दिखेगा। यहाँ डिलीवरी देखेंगे तो काफ़ी आउट परफॉर्मिंग डिलीवरी है, टेक्निकल ट्रेंड आउटस्टैंडिंग है कंपैरेटिवली अपने दूसरे स्टॉक के। टेक्निकल ट्रेंड जो लोअर लो लोअर हाई दिख रहा था, ये वीकली टाइम फ्रेम का ट्रेंड है, इसको ब्रेकआउट कर दिया है। और जैसा कि हमने कहा 442 शॉर्ट टर्म ट्रेडर का एक लास्ट टारगेट होगा। यहां टाइम स्पेंड करें तो फिर जो है ये 520, 610 और 700 प्लस तक के पोजिशनल लेवल जाएंगे। यहां मैं आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडर का दिखाऊं, W pattern breakout, trend continue, इस समय 400 लेवल सस्टेन होना चाहिए। यहां थोड़ा बहुत पार्शियली प्रॉफिट बुकिंग होगी। इसके बाद 418, 442 का लेवल दिखेगा, 390 के नीचे के एसएल को लेंगे।